हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vijay Kalia CITS में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपका CITS entrance exam होगा उसके लिए जो एग्ज़ाम सेंटर है, ठीक है, वो कहाँ कहाँ है, वो प्रॉपर मैं आपको एक लिस्ट दिखाऊंगा जिससे आपको पता लग जाएगा कि भाई सेंटर कहाँ कहाँ है। दूसरा, जो ITI के छात्र है जब वे cits का फॉर्म भरेंगे तो उनको ट्रेड Trade select करते समय किन बातों का ध्यान रखना है और प्रॉपर मैं दिखाऊंगा जो आपकी ITI में Trade होती है वे स्टूडेंट जब cits का फॉर्म भरेंगे तो उनको कौन सी Trade select करनी है, ठीक है। देखिए, अगर आप Trade चूज करने में गड़बड़ कर दोगे तो बहुत दिक्कत होने वाली है आपके एडमिशन में, ठीक है। और बात करेंगे कि जो cits का फॉर्म है कब तक ओपन होगा, इसका लिंक जो है कब तक एक्टिवेट हो जाएगा, उसको लेकर बात करेंगे। तो देखिए, जो स्टूडेंट इस चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ पर आपको cits से रिगार्डिंग सारी जानकारी टाइम टू टाइम मिलती रहती है। और हाँ दोस्तों, जिन स्टूडेंट ने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। मैं आपको बता दूँ, Electrician Trade के लिए क्लास यूट्यूब पर स्टार्ट हो चुकी है। बाकी जो स्टूडेंट CITS entrance exam की अपनी तैयारी अच्छे से करना चाहता है वो ई Question Bank के माध्यम से कर सकता है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको ई Question Bank का लिंक मिल जाएगा, उसको लेकर आप अपनी CITS entrance exam की तैयारी कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, <clears throat> जो ये मैं लिस्ट दिखा रहा हूँ आपको, ये एग्जाम एग्जाम सेंटर की लिस्ट है, ये 2022। और मैं एक चीज़ क्लियर कर दूँ, ये सिर्फ 2022 में नहीं, 2021 में भी सेम यही लिस्ट थी, 2020 में जब मैंने एग्ज़ाम दिया था तब भी यही लिस्ट थी। ये 40 आपको एग्ज़ाम सेंटर देखने को मिलेंगे, ये आप देख सकते हो 40 एग्ज़ाम सेंटर है। उसी के जो भी आपके नज़दीक हो उसी अकॉर्डिंग आपको चूज कर लेना है, ठीक है। ये सभी आपके सामने है। बाकी इसको मैं जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर डाल दूँ, वहाँ से भी आप देख पाओगे। आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, बात कर लेते हैं कि Trade की, Trade आपको कैसे सिलेक्ट करनी है। तो मैं आपको बता दूं, ये जो जो ये लिस्ट आप देख रहे हो सामने स्क्रीन पर, ये मैं टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, वहाँ से ध्यान से देख लेना, उसी अकॉर्डिंग अपनी Trade select करना। देखिए यहाँ पर जो Trade, ये देखिए, ये ITI की जो आपकी Trade है वो साइड में दी गई है और वो स्टूडेंट कौन सी Trade select कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे मैं आपको बताता हूँ, जिसके पास इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी मेंटेनेंस या computer hardware network maintenance trade थी, वो कंप्यूटर हार्डवेयर नेटवर्किंग मेंटेनेंस उसको चूज करनी है, ठीक है। या फिर जिन स्टूडेंट के पास, खासकर कोपा वाले स्टूडेंट की बात करूँ, जिनके पास कोपा या फिर डाटाबेस सिस्टम असिस्टेंट ये Trade है, उनको सी एस से सिलेक्ट करनी है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन, ठीक है। एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ इस माध्यम से, देखिए अगर आप ITI के स्टूडेंट हैं, मान लेते हैं आपके पास फिटर Trade थी, तो आपको मशीनिस्ट नहीं सेलेक्ट करनी है, आपको फिटर ही सेलेक्ट करनी है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है।
दूसरा, अगर कोई डिप्लोमा या बीटेक का स्टूडेंट है, किसी के पास मान लेते हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग Trade है, ठीक है, उसके पास ऑप्शन होता है कि वो फिटर ले सकता है, मशीनिस्ट ले सकता है, एमएमबी ले सकता है, उसके पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। लेकिन ITI वाले स्टूडेंट को सिर्फ जो उसकी Trade है और वो ही सेलेक्ट करनी है, ठीक है। बाकी आप इस लिस्ट में देख पाओगे आपकी जो Trade है आपको, आप कौन सी सेलेक्ट कर पाओगे, यहाँ से आप देख सकते हो। मान लेते हैं आपकी Trade जो है ड्राफ्ट्समैन सिविल या फिर सर्वेयर है, तो आपको ड्राफ्ट्समैन सिविल सेलेक्ट करनी पड़ेगी, ठीक है। जैसे किसी स्टूडेंट की Trade वायरमैन थी ITI में, अगर वो cits करना चाहता है तो उसको इलेक्ट्रीशियन सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। ऐसे आप इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए यहाँ पर देख सकते हो, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, मैकेनिक कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस है और टेक्निकल पावर इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है। तो ये मैं लिस्ट डाल दूंगा, उसी अकॉर्डिंग आप अपनी Trade ध्यान से सेलेक्ट कर लेना, गड़बड़ नहीं करनी है Trade सेलेक्ट करते समय, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। तो ये प्रॉपर लिस्ट दी गई है, ये ये आप देख सकते हो। इसको मैं टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, वहाँ से देख लेना इसको ध्यान से। जैसे वेल्डर आप देख सकते हो, वेल्डर है, वेल्डर जी टी ए डब्ल्यू या फिर वेल्डर पाइप, वेल्डर स्ट्रक्चर या वेल्डर फैब्रिकेशन एंड फिटिंग या वेल्डर वेल्डिंग एंड इंस्पेक्शन। ये क्या है? ये सभी ITI की Trade है। जब आप cits का फॉर्म भरोगे, सेलेक्ट करोगे, तो वहाँ पर आपको सिंपल वेल्डर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, बस उसको सेलेक्ट करना है, ठीक है। कोई कन्फ्यूजन अपने मन में नहीं रखना है। ये लिस्ट मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, वहाँ से देख लेना, ठीक है। अब बात कर लेता हूँ कि जो आपका फॉर्म है इसका लिंक कब तक ओपन होगा, तो ये दोपहर तक आपका लिंक ओपन हो जाएगा, ठीक है। बाकी अगर कोई भी अपडेट आती है प्रोस्पेक्टस से रिगार्डिंग, क्योंकि आज आपका जो प्रोस्पेक्टस है वो भी जारी हो जाएगा, उसकी भी आज जानकारी आपको चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है। अगर जिस भी स्टूडेंट ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लो। बाकी जो अदर Trade है, फिलहाल इलेक्ट्रिशियन की क्लास चल रही है, जल्द ही अदर Trade की क्लास भी आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है दोस्तों।